जै मातादी जै मा सरस्वती नीर हार हार धन सार सुधा करम भाकल्यान अम्दा कनक चंपकदां भूशाम उतंग बिन कुछ कुम्ब मनो हरांगी वानी नमामी मन सावत साविबुते ओम हैं सरस्वते नमह यह मा सरस्वती का मंत्र है जो भी व्यक्ति इस मंत्र को रोजाना ग्यारा बार बाठ करता हो मा भगवती सरस्वती के सामने गुलाब का फूल चड़ाता हो उसकी बुद्धी खुल जाती है अम एम सरस्वते नमह यह मा भगवती सरस्वती का बीच मंत्र है और सरस्वती नमो नित्यम भद्र कालिये नमो नमह वेद वेदांत वेदांग विद्याशना निभ्येवच यह मा सरस्वती का मंत्र है सरस्वती महाँ भागे विद्धे कमल लोचने विद्ध्यारूपे विशालाक्षी विद्ध्याम देही नमस्तु दे आम एम रीम श्रीम क्लीम बाकवादीनी सरस्वती मम जिवहागरे वदवद क्लीम श्रीम रीम ग्रेम आम ये भी सरस्वती जी का मंत्र है कोई भी मंतर लेकर कि आप अपनी बुद्धी का बढ़ा सकते हो, ज्ञान को बढ़ा सकते हो, लिए आपकी मेंमोरी कम है तो मैंमोरी को बढ़ा सकते हो, इसके अलावा इन मंतरों को जप करने के साथ-साथ, आप चाहें, तो नमा, भगवती, सरसती के कुछ सुस्त्रोत भी है जैसे कि या कुंदेंदकु तुशारहारदवला या शुबवस्त्रहवता या वीनावरदंडमंडगतिकरा या फिर अलग-अलग तरीके से अलग-अलग इस्तोत लिखे गए हैं अर्थ सबका एक जिसा ही होता है तो एक सरस्ति इस्तोत आपके सामने प्रस्तुत करते हैं आप चाहें तो रोजाना इसको भी खुद याद करके बोलके आप इसका पाठ करेंगे तो भी निश्चित तोर से जिन बच्चों को याद करने में तकलिव होती है जो भूल जाते हैं याद नहीं होता है या परिक्षा देने जाते हैं अपन रस्ते में ही भूल जाते हैं डर लगता है परिक्षा देने से बुखार आ जाता है उनको इन मंत्रों और इस्तुतियों को पाठ अवश्य करना चाहिए तो सरस्वती इस्तुति इस्वरकार से हैं रविरूद्रपितामह विष्णुनुतं अरिचंदनकुम्कुम्पंगयुतं मुनि व्रंदकजेंद्रसमानयुतं तवनोमिसरस्वतिपादयुकं शशिशुद्ध सुधाहिमधामसुतं शरदंबर विंबसमानकरं बहुरत्नमनोहरकांतियुतं तवनोमिसरस्वतिपादयुकं कनकाप्च विभूषित वितिसुतं भवभाव विभावित विन्पदं प्रभुचीत समाहित सादुपदं तवनोमिसरस्वतिपादयुकं मतिहीन जनाश्य पारमिदं सकलागम भाशित भिन्पदं परिपूरित विश्वमनेक भवं तवनोमिसरस्वतिपादयुकं सुरमोलि मनिद्धुति शुब्रकरं विशयादि माहाभय वल्नहरं निजकांति विलाइत चंदशिवं तवनोमिसरस्वतिपादयुकं भवसागरमंजनबीतिनुतं पति प्रतिपादित संततिकारमिदं विमलादिक शुद्ध विशुद्ध पदं तवनोमिसरस्वतिपादयुकं परिपुर्ण मनोरत धामनिधिन परमार्थ विचार विवेक विधिन सुरप्योशित सेवित पादतमं तवनोमिसरस्वतिपादयुकं गुणनेक कूला इस्तती भीतिवपदं गुणकोरवकरवित सत्यपदं कमलोदर कोमलपादतलं तवनोमिसरस्वतिपादयुकं इस प्रकार से ये आठ पद इसमें दिये गए हैं महा सरस्वति की पूर्ण क्रपा और सरस्वति के माध्यम से मोक्ष प्राप्त करने है तू इस इस्तरोत का प्रति धिन आत्मा से दिल से कम से कम तीन बार अवश्य पाठ करना चाहिए अवश्य मोक्ष की प्राप्ती होगी जो भी मनुश्य ये इस्तुती हमसे चाहता हो, तो इस्तुती को वाटसप पर संदेश दे करके इस्तुती को प्राप्त कर सकता है। आम एम रिम कलीम, आम एम रिम श्रीम कलीम वागवादीनी सरसती ममध्यु भागरे वदवद कलीम, श्रीम रिम गरेम आम।